भारत चीन सीमा पर तनाव चल रहा है और चीन ने भारत को 1962 के युद्ध से सबक लेने की सलाह दी है। जवाब में भारत ने भी कहा कि ये 2017 का भारत है, 1962 का नहीं। तो क्या भारत की सेना इतनी ताकतवर हो चुकी है कि चीन की सेना को टक्कर दे सके? तो चलिए आज मैं आपको बताता हूं भारत और चीन सीमा की सेना की ताकत के बारे में। थल सेना। थल सेना में चीन भारत से हर लिहाजा में मजबूत है। चीन की सेना के पास 6457 युद्ध टैंक है और भारत के पास 4426 और चीन के पास बख्तरबंद लड़ाकू वाहन है 4788 और भारत के पास है 6704 और चीन के पास स्वचालित वाहन है 1710 और भारत के पास यह सिर्फ 290 है। रॉकेट प्रोजेक्टर चीन के पास है 1770 और यह भारत के पास एक तिहाई के करीब है, जिसका आंकड़ा है 292। वायुसेना। वायुसेना में भी भारत चीन से काफी पीछे है। वायुसेना में भारत चीन के मुकाबले सिर्फ एक तिहाई ही है। चलिए आपको भारत और चीन की वायुसेना में तुलना करके बताते हैं। चीन के पास एयरक्राफ्ट 1271 है और भारत के पास इसका आधा है 676। अटैक एयरक्राफ्ट चीन के पास 1385 है, जबकि भारत के पास 809 ही है। ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट चीन के पास 782 है और भारत के पास 897। ट्रेनर एयरक्राफ्ट चीन के पास 352 है और भारत के पास 323। हेलीकॉप्टर चीन के पास 912 है और भारत के पास सिर्फ 666 है। नौसेना। नौसेना की ताकत में भी भारत चीन से काफी पीछे है।
चीन की सेना के पास मात्र एक एयरक्राफ्ट है और जबकि भारत के पास 3। चीन के पास युद्धपोत है 51 और भारत के पास ये सिर्फ 14 ही है। विध्वंसक भारत के पास है 36 और चीन के पास है, चीन के पास है 36 और भारत के पास है 11। चांदी जहाज चीन के पास है 35 और भारत के पास है सिर्फ 23। पनडुब्बी चीन के पास है 68 और भारत के पास है 15। पेट्रोल क्राफ्ट चीन के पास है 220, इसके जवाब में भारत के पास है 139। माइन वॉरफेयर है चीन के पास 31 और इंडिया के पास सिर्फ 6 ही है। यह सब तुलने के बाद जब अरुण जेटली हमारे रक्षा मंत्री ने यह व्याख्या दिया था तो विशेषज्ञों ने इस पे हैरानी जताई थी और इसे खतरनाक भी माना था। बी मोटिवेटेड रिपोर्ट आपके लिए तत्पर है। Thank you for watching this video. Please like and subscribe for new updates.